हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल पे। तो दोस्तों, आज का जो हमारा टॉपिक है entamoeba histolytica. आज हम सभी entamoeba histolytica के बारे में जानेंगे कि ये एक प्रोटोजोअन पैरासाइट है जिसे कि Amoebiasis नाम की डिजीज़ कॉज होती है और इसका distribution, हैबिट habitat, इसकी morphology क्या होगी, कि ये देखने में कैसा होता है, साथ ही साथ इसका life cycle पूरा और इसके क्या symptoms होते हैं, pathogenesis और प्रिवेंशन एंड control, ये सारी चीज़ें आज हम इस टॉपिक का करने वाले हैं। तो चलिए शुरू करते हैं हमारा आज का टॉपिक entamoeba histolytica. तो सबसे पहले मैंने यहाँ पे इसका सिस्टमेटिक पोजीशन लिखा है। देखिए, इसका classification ये है कि ये फाइलम protozoa से बिलोंग करता है, ये प्रोटोजोअन है, sub phylum Sarcomastigophora, super class Sarcodina, वही सुपर क्लास जिसमें एमीबा बिलोंग करता है, क्योंकि इसका नाम ही है एंट अमीबा, क्योंकि ये बिल्कुल अमीबा के ही जैसा होता है। Class is Rhizopoda, order is Amoeboida, genus Entamoeba and species is histolytica. देखिए, ये जो entamoeba histolytica है, it is a pathogenic endoparasite of human beings. ये ह्यूमन बींग्स का एंडो यानी कि हमारे शरीर के अंदर ये रहता है, इसीलिए endoparasite. पैथोजेनिक क्योंकि ये डिजीज़ कॉज करता है, ये बीमारी कॉज करता है। And it inhabits colon and produces the disease known as amoebiasis और Amoebic dysentery. ये रहता है हमारे colon में, यानी कि large intestine में। ये हमारे large intestine में रहता है और ये जो बीमारी होती है उसे Amoebiasis या Amoebic dysentery भी कहते हैं, जिसमें स्टूल के साथ खूब ब्लीडिंग और म्यूकस होता है, ठीक है। एंड इसको सबसे पहले डिस्कवर किया था लैम्बल ने। लैम्बल ने 1859 में इसे सबसे पहले डिस्कवर किया था entamoeba histolytica को। And then pathological nature describe by Friedrich Losch in 1875। और इसको खोजा था फिर लॉस ने कि ये बीमारियां कॉज करता है, ये हम में रह करके बीमारी कॉज, तो इसका जो पैथोलॉजिकल नेचर है वो किया था लॉस ने। distribution, entamoeba जो है कहाँ कहाँ हमें पाया जा सकता है, कहाँ देखने को मिलेगा, तो ये कॉस्मोपॉलिटन है, यानी कि ये वर्ल्ड वाइड हमें हर जगह पाया जाएगा, ठीक है, Entamoeba, but more common in tropical countries. But ये ज़्यादातर ट्रॉपिकल कंट्रीज़ में पाया जाता है, जैसे कि चाइना, मैक्सिको, इंडिया, क्योंकि due to poor sanitary conditions. तो ये वैसे जगहों पे होता है जहाँ के साफ़ सफाई नहीं होती, सैनिटरी कंडीशंस यानी कि हाइजीन कुछ नहीं होता है, गंदगी चीज़ों में ये बीमारियाँ ज़्यादा पनपती है। Habit and habitat, तो ये जो entamoeba है ये हमें पता है कि ये lumen of the large intestine में होता है, ठीक है, colon के अंदर का जो ल्यूमेन है ये यहाँ पे प्रेजेंट होगा। And also found in lower portion of small intestine. पूरे के पूरे large intestine में और स्मॉल इंटेस्टाइन का जो आखिरी हिस्सा होता है लोअर पोर्शन, वहाँ पे भी ये पाया जा सकता है। It invades the mucosa and submucosa lining of the intestinal wall. Intestine के लेयर सबसे पहले तो म्यूकोसा को डैमेज करेगा, उसके बाद सब म्यूकोसा लेयर में भी ये पहुंच जाएगा। तो इट इज़ वेरी हार्मफुल। ये हमारी इंटेस्टिनल वॉल को छन्नी कर देता है बिल्कुल, और जिससे क्या हो जाएंगे, अल्सर्स हो जाएंगे, ठीक है, छाले पड़ जाएंगे पूरे इंटेस्टाइन में और डिसेंट्री होगी। एंड इन सम केसेस कभी-कभी तो ये ब्लड सर्कुलेशन में भी चले जाते हैं, क्योंकि सब म्यूकोसल लेयर में ब्लड कैपिलरीज होती हैं और ये ब्लड सर्कुलेशन में जहाँ एंटर कर गए तो ये लिवर, लंग्स, ब्रेन, टेस्टिस तक भी पहुँच सकते हैं और ये जानलेवा भी हो जाते हैं जब ये हमारे ऑर्गन्स में पहुंचते हैं। लाइक लिवर में ये क्या फॉर्म करते हैं, एब्सेसेस फॉर्म करने लगते हैं, यानी कि लिक्विड भर जाता है, बेसिकली पस से भर जाता है लिवर और फिर ये जानलेवा भी हो सकता है। तो ये था entamoeba. अब नाउ इसकी morphology देखते हैं कि इसमें क्या-क्या फॉर्म्स होते हैं। तो ये जो entamoeba है ये टू फॉर्म्स में देखने को मिलेगा। एक तो होता है इसका मैग्ना फॉर्म जिसे ट्रोफोजोइट फॉर्म भी बोलते हैं, और एक माइन्यूटा जिसे प्रीसिस्टिक बोलते हैं, ठीक है, मैग्ना और माइन्यूटा। और हाँ, इसमें कोई ऐसा वेक्टर नहीं है, कोई भी इंटरमीडिएट होस्ट नहीं है। जैसे और पिछले डिजीज़ में हमने देखा था लिस्मानिया में सैंड फ्लाई में भी इसका साइकिल पूरा हो रहा था, ऐसा कुछ भी नहीं होता है। ये सिर्फ और सिर्फ ह्यूमन बींग्स में रहता है और एक से दूसरे में कॉन्टामिनेटेड फूड के थ्रू जाता है। तो ये life cycle में हम सब देखेंगे। तो फिलहाल इसका दो फॉर्म होता है morphology, एक तो ट्रोफोजोइट और मैग्ना फॉर्म, और प्रीसिस्टिक और माइन्यूटा। तो सबसे पहला देखते हैं मैग्ना फॉर्म। ये सबसे एक्टिव होते हैं, ठीक है, यानी कि ये मोटाइल होते हैं। And feeding form which is pathogenic to man. और यही ट्रोफोजोइट जो होते हैं ये फीडर्स होते हैं जो कि हमारे इंटेस्टाइन वॉल को डैमेज करते हैं और उसके सेल्स को खाते हैं। It lives in mucosa and submucosa layer of large intestine and it measures about 20 to 30 micron in diameter.
They feed on tissue, cells, RBCs, WBCs and bacteria by the help of secretion of an enzyme called histolysin. इनका नाम ही इसीलिए पड़ा है क्योंकि ये एक एंजाइम सिक्रीट करते हैं जिसका नाम होता है हिस्टोलाइसिन। इससे क्या होता है, हमारा जो टिश्यू होता है, जो सेल्स होते हैं, वो डिज़ोल्व हो जाते हैं, ठीक है। और फिर वो क्या करेगा, हमारे जो भी टिश्यू सेल्स है, red blood cells, W blood B C, white blood cells, तो एरिथ्रोसाइट्स, आरबीसीज यानी एरिथ्रोसाइट्स, डब्ल्यूबीसी यानी कि ल्यूकोसाइट्स, तो ये हमारे ब्लड सेल्स को भी खाता है, इंटेस्टाइन का जो भी सेल्स है, टिश्यूज़ है, वो सबको इनगल्फ करता है। इसका structure, the outer most body is covering with plasma lemma, ठीक है, प्लाज्मा मेम्ब्रेन से इसकी बॉडी कवर होती है। चूँकि ये जो ट्रोफोजोइट फॉर्म है ये बिल्कुल अमीबा के जैसा होता है। And the cytoplasm differentiated into ectoplasm and endoplasm. अंदर का जो साइटोप्लाज्म है उसे हम एक्टो और एंडोप्लाज्म में डिफाइन कर सकते हैं, क्योंकि जो इसका एक्टोप्लाज्म है ये नॉन ग्रेन्यूलर होता है, इसमें कोई भी ग्रेन्यूल्स हमें नहीं देखने को मिलेंगे। लेकिन जो इसका एंडोप्लाज्म है ये ग्रेन्यूलर होता है, यानी कि मान लीजिए ये सेल है तो ये हो गया इसका एक्टोप्लाज्म जहाँ कोई ग्रेन्यूल्स नहीं है, और अंदर हो गए एंडोप्लाज्म जिसमें बहुत सारे ग्रेन्यूल्स देखने को मिलेंगे। तो इसकी जो साइटोप्लाज्म है वो दो पार्ट में डिवाइड है। एंडोप्लाज्म में क्या क्या होता है, बहुत सारे फूड वैक्यूल्स होंगे, ठीक है, large rounded nucleus and food vacuoles, nucleus भी प्रेजेंट होगा और फूड वैक्यूल्स होंगे। अब ये फूड वैक्यूल्स में ऑब्वियसली जो वो खाएगा तो वो एरिथ्रोसाइट्स, रेड ब्लड सेल्स खा रहा है, वो ल्यूकोसाइट्स खा रहा है, डब्ल्यू बी सीज खा रहा है, एपिथेलियल सेल्स खा रहा है हमारे इंटेस्टाइनल वॉल की, बैक्टीरिया जो हमारे गुड बैक्टीरियाज प्रेजेंट होते हैं इंटेस्टाइन में उसको भी ये इंगल्फ कर जाता है। तो ये सारी चीज़ें उसकी फूड वैक्यूल्स में हमें देखने को मिलेंगी। Entamoeba histolytica moves by the help of pseudopodium. ये अमीबा है, ये शुडोपोडिया लोबोपोडिया से बेसिकली मूव करेगा एंड ये मोनोपोडियल होते हैं, यानी कि सिर्फ और सिर्फ इसका एक ही फुट ऐसे बनता है पूरी बॉडी में और ये उसी के हेल्प से लोकोमोट करते हैं, इसीलिए मोनोपोडियल, ठीक है, single podium is form. The contractile vacuole is absent. इसकी बॉडी में कोई कॉन्ट्रैक्टाइल वैक्यूल्स नहीं होती क्योंकि इसे ऑस्मोरेगुलेशन की ज़रूरत ही नहीं है, क्योंकि ये आइसोटोनिक इन्वायरमेंट में है, इसकी बॉडी के अंदर कोई भी फ्लूइड नहीं भर रहा है, कोई भी वाटर एंट्री नहीं हो रही है, तो इसे रिमूव करने की भी कोई ज़रूरत नहीं। एंड मोस्टली जो पैथोजेनिक फॉर्म्स होते हैं, जो पैरासाइट्स होते हैं, उनमें कॉन्ट्रैक्टाइल वैक्यूल्स नहीं ही होती है।
सेकेंड, प्रीसिस्टिक और माइन्यूटा फॉर्म्स। मैग्ना फॉर्म्स तो एक्टिव फीडिंग होते हैं, बट ये जो माइन्यूटा फॉर्म्स होते हैं ये थोड़े स्मॉल होते हैं और इसका जो शेप है वो एमीबा की तरह नहीं बिल्कुल स्फेरिकल होता है। ये नॉन मोटाइल होते हैं, इट मीन्स कि ये मूव नहीं करते हैं ज़्यादातर, ये एक्टिव नहीं होते हैं एंड नॉन फीडिंग फॉर्म्स होते हैं, यानी कि जो ट्रोफोजोइड्स था वो फीडिंग फॉर्म था जो कि म्यूकोसल और सब म्यूकोसल लेयर को डैमेज करके उसे खा रहा था, बट ये नॉन फीडर्स होते हैं, ये कुछ भी नहीं खाते एंड नॉन पैथोजेनिक भी होते हैं क्योंकि ये हमारे इंटेस्टिनल वॉल को नुकसान भी नहीं पहुंचाएंगे। So it is non pathogenic forms. इसकी जो मेजरमेंट है वो करीबन 12 टू 15 माइक्रॉन इन डायमीटर होती है। माइन्यूटा फॉर्म्स में स्यूडोपोडियम भी फॉर्मेशन नहीं होता है क्योंकि ये नॉन मोटाइल फॉर्म्स है। And food vacuoles, food vacuoles भी इनमें नहीं होगा क्योंकि ये खान जब खाना ही नहीं खा रहे तो इनमें फूड वैक्यूल्स भी नहीं होगा। इट कंटेन्स ग्लाइकोजन ग्रैन्यूल्स। ये क्या करते हैं, अपना जो फूड मटेरियल होता है उसको वो रिजर्व कर लेते हैं, वो स्टोर कर लेते हैं in the form of glycogen granules. Then minuta form undergoes encystation and surrounded by a cyst wall. तो ये प्री सिस्टिक फॉर्म्स है, यानी कि सिस्ट बनने से पहले के फॉर्म्स होते हैं माइन्यूटा। आफ्टर ये क्या करते हैं, एनसिस्टेशन प्रोसेस में जाते हैं और अपने चारों ओर एक सिस्ट वॉल फॉर्म कर लेते हैं। They contains reserve food and chromatoid bodies. और ये सिस्ट बनाने इसीलिए ये अपना जो भी फूड मटेरियल है होता है उसको वो ग्लाइकोजन और क्रोमेटॉइड बॉडीज़ के रूप में स्टोर कर लेते हैं ताकि वो आगे की अपनी सारी जर्नी कंप्लीट कर सके। Cystic form help in the transmission of parasite. फिर ये जब सिस्टिक फॉर्म्स बन जाते हैं तो ये ट्रांसमिशन में हेल्प करते हैं। इट मीन्स ये स्टूल के साथ बाहर आ जाते हैं और फिर ये कॉन्टामिनेटेड फूड एंड ड्रिंक्स के साथ किसी दूसरे होस्ट बॉडी में चले जाते हैं। तो यही था हमारा टॉपिक जिसमें हमने देखा कि ये दो फॉर्म्स में होते हैं, मैग्ना एंड माइन्यूटा फॉर्म्स। तो ये है मैग्ना फॉर्म जिसमें हम देख सकते हैं बिल्कुल एक अमीबा के जैसा दिख रहा है। इसमें बहुत सारे फीड फूड वैक्यूल्स है जिसमें इंजेस्टेड आरबीसी एंड बैक्टीरिया होगा। फूड वैक्यूल्स में इन्होंने जो भी खाया है इसने तो वो होगा। और जो मैन्यूटा फॉर्म्स है इसमें रिजर्व फूड्स है। न्यूक्लियस इसका बहुत ही लार्ज होता है, इसे हम इजीली रिकॉग्नाइज कर सकते हैं। Endoplasm and ectoplasm and their outer covering is plasmalemma. Magna forms में स्यूडोपोडियम है एंड माइन्यूटा में स्यूडोपोडियम नहीं बनते हैं।
तो यही था आज का टॉपिक जिसमें हमने entamoeba का distribution, habit, habitat, morphology देखी फ्रेंड्स। तो फिलहाल आज की टॉपिक यहीं रहने देते हैं। नेक्स्ट टॉपिक है life cycle, pathogenesis, प्रिवेंशन क्या है, ट्रीटमेंट्स क्या है, ये सारी चीज़ें हम इसके अगले वीडियो में देखेंगे नेक्स्ट पार्ट में। तो बने रहिए दोस्तों, फ़िलहाल के लिए इतना ही। तो अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया हो तो मेरे वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। Thank you so much.